Radhe Radhe, my Math channel में आपका स्वागत है। आज की इस vedio में हम सीखेंगे कि how to prove inequalities by principle of mathematical induction. पिछले दो vedios में मैंने आपको बताया था कि हम किसी मैथमेटिकल फॉर्मूले को कैसे प्रूव करते हैं इस मेथड की हेल्प से। फिर नेक्स्ट में हमने देखा था कि डिविजिबिलिटी को हम कैसे शो करते हैं बाय mathematical induction. लेकिन हम इसमें हम सीखने वाले inequality को कैसे शो करते हैं। तो स्टेप्स जो हैं वो हर केस में सेम हैं और ये स्टेप्स मैंने यहाँ सामने लिखे हुए हैं। पिछली vedios में भी यही स्टेप्स थे, बट आपके रेफ़र करने के लिए, आपको सिखाने के लिए एक बार फिर से आप मैंने यहाँ स्टेप्स को लिख दिया है। स्टेप सेम है, तो यदि आपने वो vedios नहीं देखे तो पहले तो वो vedios देख लीजिएगा। और भी कई सारी playlist बना रखी है मैंने discrete mathematics की और टॉपिक्स की भी, तो आपको अगर सीखना है, कुछ जानना है तो आप उनको विजिट कर सकते हैं, सुन सकते हैं vedios को। और मैं अभी vedio स्टार्ट करूँ उससे पहले ये कहना चाहूँगी, अगर vedio आपको ये अच्छा लगे तो Like कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा, और अगर चैनल पर आप नए हैं तो Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, और vedio अच्छा लगे तो Share दूसरों के साथ ज़रूर करें जिससे उनकी हेल्प हो सके और आपका एक कंट्रीब्यूशन हो सके दूसरों की हेल्प करने में। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टेटमेंट सेम है, मैं शॉर्ट में फिर भी समराइज़ कर देती हूँ। जैसे मैंने पिछली vedios में बताया था कि हम जब भी mathematical induction यूज़ करते हैं तो मेन तीन स्टेप्स होते हैं। एक होता है एन इक्वल टू वन के लिए, दूसरा होता है एन इक्वल टू के के लिए, तीसरा होता है n equal to k plus one के लिए। मैं इसको रीड नहीं कर रही हूँ, समराइज़ कर रही हूँ। एन इक्वल टू वन के लिए हम क्या करते हैं, वेरीफाई कर लेते हैं स्टेटमेंट को कि वो दिया है वो सही है कि नहीं है। एन इक्वल टू के के लिए हम अज्यूम करते हैं, और n equal to k plus one के लिए हम प्रूव करते हैं कि हमारा वो रिजल्ट है वो प्रूफ मतलब सही है कि प्रूव हो जा रहा है कि नहीं। ठीक है, कैसे करते हैं ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इन तीन स्टेप्स के बाद ही हम डिसाइड करते हैं या ये कंक्लूड करते हैं, बल्कि ये कहें कंक्लूड करते हैं कि result is true for every n. अब देखिए ये inequality में क्या कहा है इसने। और हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगी, जैसे मैंने लिखा एन इक्वल टू वन, या एन इक्वल टू वन का आपसे, लेकिन कई बार एन इक्वल टू वन से नहीं स्टेटमेंट शुरू हो रहा होता है, एन इक्वल टू किसी और वैल्यू से होता है। जैसे इस क्वेश्चन में अभी इन्होंने n, n greater than equal to three कहा है, तो इनिशियल वैल्यू क्या है, थ्री है। ठीक है, तो उस केस में हम यहाँ वन नहीं लेंगे, उस केस में थ्री लेंगे। तो मैंने यहाँ लिखा भी है टेक एन इक्वल टू वन और इनिशियल वैल्यू ए, अगर कोई ए है, जैसे ए यहाँ पे थ्री हो जाएगा। तो वेरीफाई हम क्या करते हैं, एस वन को वेरीफाई करेंगे अगर एन इक्वल टू वन ले रहे हैं, ए ले रहे हैं तो एस ए को करेंगे, जैसे इस यहाँ थ्री है तो हम एस थ्री को करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हमने सपोज किया पहले कि जो स्टेटमेंट है वो एस एन से डिनोट हो रहा है, तो let the given statement be denoted by S N, ये आपको लिखना ही लिखना है। फिर n equal to initial value लेते हैं, मेनली वन लेते हैं, बट यहाँ थ्री है तो हम थ्री से लेंगे कि ये inequality थ्री और थ्री के बड़े इंटीजर्स के लिए ट्रू है। तो हमने एन इक्वल टू थ्री लिया, बोथ साइड पुट किया, तो लेफ्ट में पुट किया तो क्या आया थ्री स्क्वायर, राइट, राइट में पुट किया तो two into three plus one हो जाएगा। ये सेवन है, ये नाइन है, तो inequality ट्रू हो गई ना, नाइन तो सेवन से बड़ा होता है, सो हमने कहा which is true, so S three is true. ठीक है, पहला स्टेप हो गया। एन इक्वल टू के के लिए हम मान लेते हैं कि स्टेटमेंट ट्रू है, तो हमने लिखा let S k be true, दोनों साइड के पुट किया तो क्या हो गया, k square greater than two k plus one, ये हमने अज्यूम कर लिया।
चलिए अब n equal to k plus one के लिए देखते हैं। तो हमने क्या किया कि हमारा जो स्टेटमेंट था, गिवन स्टेटमेंट, हमने इसमें एन की जगह लेफ्ट में एन की जगह के प्लस वन पुट किया, तो ये क्या हो जाएगा, k प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको ओपन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, के स्क्वायर प्लस टू के प्लस वन, है ना, ये वन लिखा हुआ है। ओके, फिर जैसे हमने पिछले वाले में किया था, जब हमने डिविजिबिलिटी प्रूफ की थी तो हमने कहा था ना हाईएस्ट एक पावर ले देख वाली टर्म देखते हैं और हम, अ, एस के वाले को यूज़ करते हैं स्टेप को, तो वही काम हम यहाँ करने वाले हैं। तो यहाँ पे है हमारे पास के स्क्वायर, तो के स्क्वायर हमें पता है के स्क्वायर किससे ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन टू के प्लस वन। तो के स्क्वायर और क्योंकि ग्रेटर का साइन है इक्वल का नहीं है तो हमने ग्रेटर पुट किया और के स्क्वायर ग्रेटर देन यहाँ पे आके टू के प्लस वन, ठीक है। बाकी टर्म हमने टू के plus one as it is ही रहने दी। तो के स्क्वायर ग्रेटर देन था टू के प्लस वन, हमने इसको यूज़ कर लिया, इसकी हटा के हमने ग्रेटर देन और टू के प्लस वन का साइन पुट किया, प्लस टू के plus one as it is ही रहने दिया, ठीक है। अब ये क्या बन गया, देखिए ये टू के प्लस वन हो गया। अच्छा एक चीज़ और, पहले हम ये भी देख लें कि हमें लाना किससे बड़ा है ना, ये हमें आइडिया होना बहुत ज़रूरी है। तो गिवन स्टेटमेंट ये था हमारा, तो जब हमने हम लेफ्ट में तो पुट कर रहे हैं के प्लस वन, जब हम राइट में के प्लस वन पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टू के प्लस वन प्लस वन, यानी कि हो जाएगा टू के प्लस थ्री। यानी कि हमें ये दिखाना है कि जो हम ये लेके चले हैं के प्लस वन का square, it will be greater than two के प्लस थ्री, हमें ये दिखाना है। तो कैसे मिलेगा ये हमें, ये तो हमें मिल गया टू के प्लस वन और प्लस टू के प्लस वन ये है, तो इसको तो अभी हम ऐसे ही रहने दें टू के प्लस वन। बचा क्या है हमारे पास टू के प्लस वन। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो टर्म है ग्रेटर देन टू होगा, क्योंकि टू के प्लस वन तो हो गया, हमें प्लस टू और चाहिए तभी तो थ्री बनेगा। तो हम ये कह सकते हैं ना कि ये जो टर्म होगी टू के plus one, it will be greter than two. क्यों? क्योंकि पहली बात तो हम एन जो है थ्री या थ्री से बड़ा लेके चल रहे हैं, तो के की जगह अगर हम स्टार्टिंग वाला पॉइंट थ्री भी रखेंगे तब भी थ्री टू या सिक्स प्लस वन सेवन होगा, तब भी ये टर्म टू से बड़ी होगी। तो in any case for every के it will be greter than और इक्वल टू थ्री, इक्वल टू भी नहीं हो रही बल्कि ग्रेटर देन थ्री होगी, ठीक है। तो हम ये लिख सकते हैं कि ये जो टर्म है ग्रेटर देन टू होगी। तो हमने क्या किया, ग्रेटर देन तो है ही, वो साइन बना दिया, टू के plus one as it is रखा और इसको हटा के यहाँ पे क्या कर दिया टू। टू ही क्यों लिया, क्योंकि हमें टू के प्लस थ्री लाना है, बाकी हमें नंबर से कोई मतलब नहीं है। तो ये क्या बन गया टू के प्लस थ्री। तो हमें ये पता चला कि दिस के plus one whole square is greter than two के प्लस थ्री, ठीक है। हम चाहें तो उसको ऐसे स्प्लिट करके लिख सकते हैं जो ये हमने निकाला था, अदरवाइज इसको हम यहाँ पर भी एंड कर सकते हैं। ये आ गया। Then we can say that कि एस के प्लस वन इज ट्रू और, uh, S N is true by principle of mathematical induction. तो स्टेप्स वैसे ही हैं जिस, जैसे हमने पिछले दोनों वीडियोस में पढ़े थे, बस फ़र्क इतना है कि वहाँ स्टेटमेंट या डिविजिबिलिटी प्रूफ की थी, यहाँ inequality कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखिए कुछ अलग तरह की inequality है और उनको करना बहुत ज़रूरी है, जब तक आप पहले से नहीं करेंगे तो आप एकदम नहीं कर पाएंगे, है ना। तो समझना भी ज़रूरी है और करना भी ज़रूरी है। तो यहाँ देखिए, यहाँ कहा है नेक्स्ट में show that one plus one by two whole power n is greater than equal to one plus n by two n greater than equal to one by mathematical induction. तो फिर वही किया कि स्टेटमेंट को मान लिया कि हम एस एन से डिनोट कर रहे हैं, तो let the given statement be denoted by S N. पहला स्टेप हो गया।
फिर जो मेन तीन स्टेप्स हैं हमारे, एन इक्वल टू वन, हमने क्या किया, एन इक्वल टू वन दोनों साइड पुट किया, तो मुझे क्या मिला लेफ्ट में, one plus half whole power n greater than equal to का sign as it is plus one plus one by two. तो लेफ्ट राइट साइड तो ये हो गया थ्री बाई टू और लेफ्ट में भी हो गया थ्री बाई टू। तो थ्री बाई टू क्या हो, ये कह रहा है कि या तो बड़ा है या इसके बराबर है, तो हम जानते हैं कि ये इसके बराबर है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया, ठीक है। सिर्फ एक ग्रेटर होता तो गलत हो जाता, three by two three by two से बड़ा तो नहीं होगा, लेकिन इक्वालिटी का साइन है तो ठीक है। तो दिस इज ट्रू, इसका मतलब ये है कि एस वन इज ट्रू, ठीक। Next n equal to k, तो हमने इस inequality में n equal to k put कर देंगे, तो हमने मान लिया कि ये ट्रू है और हमने पुट कर दिया, ठीक है। यहाँ तक तो बिल्कुल आसान हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है n equal to k plus one का, और वो भी बहुत आसान है। तो n equal to k plus one कहाँ रखेंगे हम, लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट में पुट किया तो ये क्या बना, one plus one by two whole power k plus one, ठीक है। अब जैसे मैंने आपसे कहा था कि कोई हाईएस्ट पावर वाली टर्म हो जो यहाँ मैच कर रही है उसको ले लेना चाहिए, तो अब इसमें क्या करेंगे कि इसको ऐसे ब्रेक कर लिया, one plus one by two की whole power k into one plus one by two की पावर वन, ठीक है। के प्लस वन था ना, इसको ऐसे ब्रेक कर लिया। फिर ब्रेक करके ये टर्म हमें मिल गई जो है एस के में थी, क्योंकि एस के की सहायता लेनी है हम, उसकी बिना सहायता के नहीं कर पाएंगे, तो इसकी हमने हेल्प ली, ये मैच कर गई टर्म। इसकी वैल्यू क्या थी, ये थी, ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन था तो ये पुट कर दिया, तो ग्रेटर देन इक्वल टू लिख दिया और इसकी प्लेस पे हमने ये पुट कर दिया, ठीक है। और ये तो थ्री बाई टू है ही है, ठीक है। अब इसमें भी हम चेक कर लें कि भैया हमें लाना क्या है, तो क्या लाना है, ये लेफ्ट राइट साइड जो टर्म थी इसमें पुट किया एन की जगह के प्लस वन, तो ये क्या हुआ one plus k one by two, तो ये क्या है एक्चुअल में के बाई टू है इधर यहाँ से, और ये हो गया वन बाई टू और वन तो थ्री बाई टू, ये लाना है हमें, इससे बड़ा दिखाना है। तो हमारा आया क्या था ये थ्री बाई टू और इसका मल्टीप्लाई कर दिया तो three by two k by two ये आया था। हम्म? तो हमें लाना क्या है थ्री बाई टू, ये तो मैच कर गया। अब ये क्या है के बाई टू का इंटू थ्री बाई टू, तो अब जो इंटू थ्री बाई टू है और ये है तो ऑब्वियस सी बात है ये जो टर्म है इससे तो बड़ी है ना, ये तो ये तो उसका थ्री बाई टू टाइम्स है, तो हमने लिख दिया greater than equal to three by two plus k by two, क्योंकि ये जो टर्म है ये इससे बड़ी है, तो बस ये हमें यहाँ पे चाहिए थी, तो हमने लिख दिया ये जो है इससे बड़ी है तो ग्रेटर देन और इक्वल टू, और ये टर्म हमने यहाँ रख दी, ठीक है। तो यही हमें चाहिए था, और ये टर्म तो मैंने लिख दिया है, ना भी लिखें तो काम चल जाएगा, ये मैंने यहाँ से लिख दिया है बिकॉज ये जो थी इससे आई थी तो हम लिख सकते हैं ऐसे, ठीक है, क्योंकि एक्चुअल में तो यही चाहिए ना, एन की जगह के प्लस वन हमें रखना है, तो ये हमने यहाँ लिख दिया। नहीं भी लिखेंगे तो काम आपका चल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये इसके इक्वल है, ठीक। तो हमें इससे पता चला S k plus one is true, this means S n is true for every n by principle of mathematical induction, ठीक है। और एक एग्जाम्पल और डिस्कस करना चाहूँगी मैं, थोड़ा सा डिफरेंट है ये, और मैं आपको फिर अनसॉल्व क्वेश्चंस भी दूंगी इसके बाद। यहाँ पर है देखिए, show that n cube plus one is greater than n square for each n greater than equal to two. अब यहाँ ग्रेटर देन इक्वल टू ले रहे हैं, इनिशियल पॉइंट टू है, तो हम क्या करेंगे एन इक्वल टू टू लेके चलेंगे।
ठीक है, तो एन इक्वल टू हमने दोनों साइड पुट किया, तो लेफ्ट में पुट किया तो ये क्या हो गया टू क्यूब प्लस वन यानी कि नाइन, राइट साइड पुट किया तो टू स्क्वायर यानी कि फोर, तो हम जानते हैं nine is greater than four, this means S one is true. ठीक है, एन इक्वल टू के के लिए अज्यूम कर ली हमने inequality, फिर n equal to k plus one के लिए वही किया, लेफ्ट में हमने एन इक्वल की जगह के प्लस वन रखा तो ये क्या बन गया के प्लस वन का क्यूब प्लस वन, या ये कह लें ये जो रिजल्ट था इसके लेफ्ट में के को के प्लस वन कर दो, है ना। तो ये क्या आ जाएगा, जब हमने इसको ओपन किया होल क्यूब से, होल क्यूब की आइडेंटिटी मैंने आपको बताई भी थी पिछले वीडियो में बताई थी, मैं फिर से बता देती हूँ। ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, ठीक है, ये होता है। ओपन कर दिया, ये आ गया। फिर क्या ये आ गया, फिर के क्यूब की वैल्यू हमने यहाँ से उठा ली तो के क्यूब क्या हो गया, बल्कि के क्यूब प्लस वन पूरा मिल गया, ये पूरा मैच कर रहा है ना, तो ये ग्रेटर देन था के स्क्वायर से, तो इस पूरे को हटा के हमने क्या कर दिया, इस यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन आएगा, इस पूरे को हटा के के स्क्वायर आ गया और ग्रेटर देन का साइन आ गया, ठीक है। तो के स्क्वायर हो गया, ये three k square plus three k plus one, इसको ऐड कर दें तो फोर के स्क्वायर, यहाँ इक्वल टू लगा सकते हैं, चाहे तो यहाँ आगे करके लिख लें क्योंकि हम तो यहाँ भी ऐड कर रहे हैं, ठीक है। अब ये आ गया। अब हमें जब पहुँचना कहाँ था, हमें पहुँचना था राइट साइड में, जब के प्लस वन पुट करें तो क्या आ रहा था, के प्लस वन का स्क्वायर यानी कि ये हमें ये चाहिए, k square plus one plus two k, ये चाहिए। तो हमारे पास ये टर्म तो आ गई, हमें अब क्या हम ये कह सकते हैं ना कि this term is greater than this, क्यों, इसके पास फोर के स्क्वायर है तो फोर के स्क्वायर तो के स्क्वायर से बड़ा होगा ही होगा, वन इसके पास भी है, वन इसके पास भी है, इसके पास थ्री के हैं, हमारे पास टू के हैं, तो टू के तो छोटा होगा ही होगा, थ्री के बड़ा होगा ही। तो हम कह सकते हैं कि ये जो टर्म है ये पूरा किसके बड़ा, किससे बड़ा है, इससे बड़ा है, तो हमने लिख दिया this is greater than this, और ये एक्चुअल में क्या है, के प्लस वन का स्क्वायर जो हमें यहाँ चाहिए था, ठीक है। In this way we can say that as k plus 1 is true means Sn is true by principle of mathematical induction. ठीक है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कुछ क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ दे रही हूँ, इनको प्रूव करने की कोशिश करिएगा, कहीं दिक्कत आए तो मुझे बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको समझ में आया नहीं, वीडियो कैसा लगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल Subscribe नहीं किया तो कर लीजिएगा और Like कर दीजिएगा। Take care, Radhe Radhe.